नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 26 अक्टूबर, दिन गुरुवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में सड़क दुर्घटना के बाद तुरंत अस्पताल पहुंचेंगे घायल। शिक्षक भर्ती परीक्षा के सभी विषयों का कट ऑफ होगा जारी। अब कंफर्म टिकट को बर्बाद होने से बचाएं ऐसे। ओटीटी के 10 पॉपुलर एक्टर्स की लिस्ट में पहले नंबर पर Pankaj Tripathi. ग्लेन मैक्सवेल ने ठोका वर्ल्ड कप इतिहास का सबसे तेज शतक। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Rashtriya Chemicals एवं Fertilizers में apprenticeship के 408 रिक्त पदों पर निकली भर्ती। Rashtriya Chemicals एवं Fertilizers लिमिटेड की ओर से apprenticeship के 408 रिक्त पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वो ऑफिशियल वेबसाइट www.rcfltd.com पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 7 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को इंटरमीडिएट या बीएससी डिग्री प्राप्त होना चाहिए। ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए बीकॉम डिग्री और टेक्नीशियन अप्रेंटिस पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों ने संबंधित क्षेत्र में इंजीनियरिंग डिप्लोमा प्राप्त किया हो। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे Kolhua के बारे में। Kolhua एक प्रसिद्ध बौद्ध उत्खनन स्थल है जो patna से लगभग पैंसठ किलोमीटर उत्तर पश्चिम में स्थित है। उत्खनन से बौद्ध धर्म से संबंधित कई अन्य लेख भी प्राप्त हुए। सम्राट अशोक ने Kolhua में सी स्तंभ का निर्माण कराया था। यह लाल बलुआ पत्थर के अत्यधिक पॉलिश किए गए एकल टुकड़े से बना हुआ है, जिसके ऊपर अठारह दशमलव तीन मीटर ऊंची एक घंटी के आकार की पूंजी लगी है। स्तंभ के शीर्ष पर एक शेर की आदमकद आकृति स्थापित है। यहाँ एक छोटा सा तालाब है जिसे रामकुंड के नाम से जाना जाता है। Kolhua में एक ईंट के स्तूप के बगल में यह स्तंभ बुद्ध के अंतिम उपदेश की याद दिलाता है। Bihar में अब सड़क दुर्घटना के बाद तुरंत अस्पताल पहुंचेंगे घायल। Bihar सरकार के परिवहन विभाग के द्वारा एक प्रस्ताव तैयार किया गया है, जिसके तहत राज्य के सभी एनएच और एसएच पर सड़क दुर्घटना के बाद घायलों को तुरंत अस्पताल पहुंचाने के लिए 60 किलोमीटर पर एम्बुलेंस की व्यवस्था की जाएगी। वहीं अब इसको लेकर जल्द ही सड़क सुरक्षा में शामिल सभी विभागों के साथ स्वास्थ्य विभाग की बैठक की जाएगी, जिसमें इस प्रस्ताव पर चर्चा किया जाएगा और साथ ही यह भी सुझाव मांगे जाएंगे कि जिलों में एम्बुलेंस कहां-कहां रहें। बता दें कि इन सब के अलावा नवंबर से हर 10 किलोमीटर पर ऑटोमेटिक कैमरा लगाने का काम शुरू किया जाएगा, जो कि राज्य के सबसे खतरनाक 5 एनएच पर ऑनलाइन निगरानी के लिए लगाया जाएगा। शिक्षा विभाग हुआ सख्त तो साइकिल से स्कूल पहुंच रहे विद्यार्थी। जिला शिक्षा कार्यालय से अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में Bihar सरकार के शिक्षा विभाग को भेजी गई एक रिपोर्ट से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि सूबे के नौ जिलों के माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूल परिसर में अब साइकिल की कतार लग रही है। बता दें कि अब इन नौ जिलों के सत्तर प्रतिशत स्कूलों के नब्बे प्रतिशत विद्यार्थी अब साइकिल से स्कूल पहुंच रहे हैं। बता दें कि जिन स्कूलों में साइकिल से स्कूल आने वाले विद्यार्थियों की संख्या बढ़ी है, उन्हें आदर्श बनाया जाएगा। मालूम हो कि कई स्कूलों के द्वारा छात्रों को साइकिल से आने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा, ऐसे में उन्हें पुरस्कृत किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि टीचर्स ऑफ Bihar के अनुसार कई स्कूलों में हर माह छात्रों को पुरस्कार भी दिए गए हैं। जिन जिलों में साइकिल की कतार लग रही है उनमें patna, भागलपुर, muzaffarpur, गया, vaishali, nalanda, गोपालगंज, samastipur और saharsa जिला शामिल है। अब कंफर्म टिकट को बर्बाद होने से बचाएं ऐसे। कई बार ऐसा होता है कि हम ट्रेन की कंफर्म टिकट कटवा लेते हैं, लेकिन किसी कारण से हम उस टिकट से सफर नहीं कर पाते। ऐसे में हमें वह टिकट कैंसिल करानी पड़ती है। बता दें कि अगर आप यात्रा नहीं करने पर अपना कंफर्म टिकट कैंसिल करते हैं तो आपको पूरा पैसा वापस मिल जाएगा। दरअसल रेलवे की ओर से एक नियम लागू किया गया है जिस, जिसके तहत अगर आप अपनी यात्रा से चार घंटे पहले तक अपना कंफर्म टिकट बिना किसी शुल्क के कैंसिल कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपना टिकट आईआरसीटीसी की वेबसाइट या मोबाइल ऐप के जरिए कैंसिल करना होगा। इसके अलावा अगर आप रेलवे स्टेशन के काउंटर पर जाकर टिकट कैंसिल करवाते हैं तो आपको शुल्क देना होगा, जो कि कैंसिलेशन के आधार पर अलग-अलग निर्धारित किया जाएगा। राज्य के grade-2 कुष्ठ पीड़ितों हेतु बिहार शताब्दी कुष्ठ कल्याण योजना। राज्य के grade-2 कुष्ठ पीड़ितों हेतु बिहार शताब्दी कुष्ठ कल्याण योजना संचालित की जा रही है। बता दें कि इस योजना के तहत निर्धारित पात्रता के कुष्ठ पीड़ितों को भोजनादि हेतु पंद्रह सौ रुपए प्रति माह सहायता राशि देने का प्रावधान है। बता दें कि आवेदक को सहायता राशि का भुगतान आवेदन पत्र की स्वीकृति की तिथि से दे होगा। हालांकि इस योजना का लाभ उठाने के लिए कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है, जिसके तहत आवेदक विजिबल डिफॉर्मिटीज grade-2 के कुष्ठ पीड़ित हो। ऐसे में जो लोग इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं उन्हें आवेदन विहित प्रपत्र में सभी आवश्यक सूचना एवं कागजात सहित प्रखंड कार्यालय में जमा करना होगा। इस योजना के लिए आवेदन करने के दौरान जिन आवश्यक दस्तावेजों की जरूरत होती है उनमें चिकित्सा पदाधिकारी, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के चिकित्सा पदाधिकारी द्वारा कुष्ठ पीड़ित grade-2 होने के प्रमाण पत्र की छायाप्रति, बैंक खाता संख्या हेतु पासबुक की छायाप्रति और आवासीय प्रमाण पत्र की छायाप्रति है। इस योजना से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए अपने जिला के सहायक निदेशक, जिला सामाजिक सुरक्षा कोषांग या अनुमंडल स्थित बुनियाद केंद्र या संबंधित प्रखंड विकास पदाधिकारी के कार्यालय या टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छह दो छह दो पर संपर्क कर सकते हैं। शिक्षक भर्ती परीक्षा के सभी विषयों का कट ऑफ होगा जारी।
एक तरफ जहां विभिन्न राजनीतिक दलों के नेताओं के द्वारा शिक्षक भर्ती रिजल्ट पर सवाल उठाए जा रहे, तो वहीं अब दूसरी ओर इसको लेकर सैकड़ों अभ्यर्थियों के द्वारा Bihar की राजधानी patna में स्थित बीपीएससी कार्यालय को घेर कर हंगामा किया गया, जिसको लेकर अब बीपीएससी के चेयरमैन अतुल प्रसाद के द्वारा एक बड़ा ऐलान कर दिया गया है। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर कहा है कि जल्द ही सभी विषयों का कट ऑफ जारी किया जाएगा। दरअसल अभ्यर्थियों के द्वारा रिजल्ट में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए यह मांग की जा रही है कि रिजल्ट में हुई गड़बड़ी की जांच करने के बाद एक बार फिर से रिजल्ट जारी किया जाए। मालूम हो कि अभ्यर्थियों के द्वारा किए जा रहे हंगामे के कारण बीपीएससी कार्यालय के बाहर अफरा तफरी की स्थिति बनी रही। बता दें कि इससे पहले Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के द्वारा भी शिक्षक भर्ती परीक्षा के रिजल्ट पर यह आरोप लगाते हुए कहा गया था कि शिक्षक बहाली में भी लैंड फॉर जॉब स्कैम की तरह बहुत बड़ा घोटाला हुआ है। ओटीटी के 10 पॉपुलर एक्टर्स की लिस्ट में पहले नंबर पर Pankaj Tripathi. आर मैक्स के द्वारा रिसर्च के आधार पर ऐसे 10 अभिनेताओं के नाम जारी किए गए हैं जिन्हें ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर जुलाई से लेकर सितंबर 2023 तक सबसे ज्यादा पसंद किया गया है। बता दें कि इस लिस्ट में चार अभिनेत्रियों के नाम भी शामिल हैं। वहीं इस लिस्ट के अनुसार सबसे पहले नंबर पर Bihar के लाल और मिर्जापुर में कालीन भैया का किरदार निभाने वाले Pankaj Tripathi हैं। तो वहीं इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर मनोज वाजपेयी, तीसरे स्थान पर शाहिद कपूर, चौथे स्थान पर तमन्ना भाटिया, पांचवें स्थान पर नवाजुद्दीन सिद्दीकी, छठे नंबर पर काजोल, सातवें नंबर पर राजकुमार राव, आठवें नंबर पर जितेंद्र कुमार, नौवें नौवें नंबर पर सामंथा रुथ प्रभु और दसवें नंबर पर इस लिस्ट में राधिका आप्टे के नाम शामिल हैं। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे बिस्मिल अजीमाबादी के बारे में। बिस्मिल अजीमाबादी का जन्म Bihar के patna में 1901 में हुआ था। यह एक भारतीय स्वतंत्रता सेनानी, जमींदार, उर्दू कवि थे। 1921 में उन्होंने सरफरोशी की तमन्ना नामक देशभक्ति कविता लिखी थी। यह कविता राम प्रसाद बिस्मिल, एक भारतीय महान क्रांतिकारी नेता, ने मुकदमे के दौरान अदालत में अपने साथियों के साथ सामूहिक रूप से गाकर लोकप्रिय भी बनाया। बिस्मिल अजीमाबादी ने इसे भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के नौजवान स्वतंत्रता सेनानियों के लिए संबोधि गीत के रूप में लिखा था। बिस्मिल की शहादत के बाद इसे स्वतंत्रता सेनानियों की नौजवान पीढ़ी जैसे शहीद भगत सिंह तथा चंद्रशेखर आजाद आदि के साथ भी जोड़ा जाता रहा है। यह पहली एक जर्नल सभा में मैं दिल्ली से प्रकाशित हुई। उनके कार्यों को विभिन्न संस्थानों के कैटलॉग में सूचीबद्ध किया गया है, जैसे शिकागो विश्वविद्यालय library, Delhi public library, Delhi university central library system आदि। उनके कार्यों को the London magazine जैसी पत्रिकाओं और पत्रिकाओं में उद्धृत किया गया है। Bihar उर्दू अकादमी उनके नाम पर एक पुरस्कार देती है, जिसे बिस्मिल अजीमाबादी पुरस्कार के नाम से जाना जाता है।
भारत निर्वाचन आयोग से मिले ईवीएम की जांच शुरू। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर देखते हुए भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा Bihar की राजधानी patna को 13,000 बैलेट यूनिट, पैंसठ सौ कमांड यूनिट तथा उनहत्तर सौ वीवीपैट दिया गया है। ऐसे में अभी इनका प्रथम स्तरीय जांच का काम चल रहा। बता दें कि डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह के द्वारा राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों की उपस्थिति में ईवीएम और वीवीपैट के जांच कार्य का निरीक्षण किया जा रहा। इस बारे में डीएम के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार यह कार्य प्रत्येक दिन सुबह नौ बजे से शाम सात बजे तक किया जा रहा। मालूम हो कि इस कार्य में electronics corporation of India limited के 20 अभियंताओं को लगाया गया है। बता दें कि हैदराबाद में निर्मित एम थ्री ईवीएम और वीवीपैट का प्रयोग लोकसभा के आम निर्वाचन 2024 के लिए किया जाना है। Bihar के पहले मल्टी मॉडल हब का ग्राउंड फ्लोर नवंबर में होगा शुरू। स्मार्ट सिटी परियोजना के तहत patna के जीपीओ गोलंबर के पास बन रहे Bihar के पहले मल्टी मॉडल हब का पहला तल्ला नवंबर में शुरू हो जाएगा। बता दें कि इस फ्लोर पर कुल बत्तीस बड़ी गाड़ियां यानी कि बसों की पार्किंग की सुविधा मिलेगी। इस बारे में स्मार्ट सिटी के अधिकारी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि मल्टी मॉडल हब का निर्माण चार मंजिला किया जाएगा। वहीं मल्टी मॉडल हब से अंडरग्राउंड रास्ते के जरिए patna जंक्शन तक का लगभग पचास फीसदी कार्य पूरा हो चुका है। यहाँ सबवे ऑटोमेटिक ट्रेवलेटर भी लगाया जाना है। बता दें कि पीएससी के प्रबंध निदेशक के द्वारा ऑटो चालकों को आश्वस्त किया गया है कि मल्टी मॉडल हब में उनके लिए स्टैंड की सुविधा होगी। यहाँ वाहनों के पार्किंग के अलावा वेडिंग जोन का भी निर्माण किया जाएगा। इसके साथ ही योजना के तहत यहाँ फूड कोर्ट और कैफेटेरिया का भी निर्माण किया जाएगा। मखाना विकास योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू। मखाना के उत्पादन एवं उत्पादकता के साथ साथ किसानों की आय में वृद्धि के उद्देश्य से मखाना विकास योजना 2023-24 के लिए ऑनलाइन आवेदन की शुरुआत कर दी गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वो H T T P S colon slash slash horticulture dot Bihar dot G O V dot in slash पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इस योजना के तहत स्वर्ण वैदेही और सबौर मखाना एक के लिए मखाना के नए क्षेत्र विस्तार करने पर प्रति हेक्टेयर संतानवे हजार खर्च करने पर पचहत्तर प्रतिशत सब्सिडी सरकार की ओर से दी जाएगी। इसके अलावा मखाने के स्टोरेज हाउस बनाने पर दस लाख रुपए खर्च करने पर पचहत्तर प्रतिशत सब्सिडी दी जाएगी। मखाना किसानों को बीज बांटने में भी सब्सिडी मिलेगी। पाँच हजार चार सौ रुपए प्रति हेक्टेयर बीज कीमत का पचहत्तर प्रतिशत सब्सिडी के तौर पर मिलेगा। हालांकि इसका लाभ लेने के लिए राज्य के अलग अलग जिलों को निर्धारित किया गया है। नीतीश सरकार ने उमेश कुशवाहा की बढ़ाई सुरक्षा। गृह विभाग के सचिव के सुहिता अनुपम के द्वारा डीजीपी को पत्र भेज यह जानकारी दी गई है कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा अपने दल के प्रदेश अध्यक्ष को वाई श्रेणी की सुरक्षा दे दी है।
ऐसे में अब वे वाई श्रेणी की सुरक्षा में रहेंगे और साथ ही साथ उनके साथ स्क्वाड भी चलेगा। बता दें कि गृह विभाग के द्वारा जारी किए गए पत्र के अनुसार 17 अक्टूबर को राज्य सुरक्षा समिति की हुई बैठक में जेडीयू के प्रदेश अध्यक्ष उमेश सिंह कुशवाहा को स्कॉट के साथ वाई श्रेणी की सुरक्षा देने का निर्णय लिया गया। बता दें कि ऐसे में अब उमेश कुशवाहा को वीआईपी सुरक्षा यानी कि वाई श्रेणी की और स्कॉट की सुरक्षा में रहेंगे। दिन में मौसम बना रहेगा शुष्क, सुबह शाम सताएगी ठंड। Bihar में मौसम का मिजाज दिन प्रतिदिन बदलने लगा है। बदलते हालात के बीच में अब प्रदेश का तापमान लगातार नीचे गिर रहा। प्रदेश के कई हिस्सों में कोहरा छाया रहने की संभावना है। बंगाल की खाड़ी में इन दिनों हमून चक्रवात के टकराने की आशंका जताई जा रही है, जिसकी वजह से प्रदेश के तापमान में कमी दर्ज की जा रही। हालांकि विभाग ने यह बताया है कि तापमान में कमी भले रहेगी, लेकिन इस दौरान प्रदेश में बारिश होने की संभावना न के बराबर है, यानी कि चक्रवात का प्रभाव Bihar पर नहीं देखने को मिलने वाला। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार यह बताया जा रहा है कि प्रदेश में मौसम का मिजाज पूरी तरह से साफ रहने वाला है। इस दौरान मौसम शुष्क बना रहेगा। राजधानी patna और उसके आसपास के जिलों में सुबह और शाम लोगों को हल्की ठंड का एहसास होगा। हालांकि दोपहर में लोगों को तीखी धूप का सामना करना पड़ सकता है। Bihar के बारह सीओ बनाए गए डीसीएलआर। Bihar में काफी समय से सरकारी सेवकों को प्रमोशन देने का काम किया जा रहा। बता दें कि बीते दिन राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा राजस्व सेवा के 12 अधिकारियों को भूमि सुधार उप समाहर्ता में प्रमोशन दिया गया है। इनमें से कई अंचल में सीओ के पद पर पदस्थापित है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जारी की गई सूची के अनुसार जिन बारह अधिकारियों को प्रमोशन दिया गया है उनमें शुभेंद्र कुमार झा, अशोक कुमार शर्मा, राजेश कुमार सिंह, आशुतोष कुमार, शरद कुमार मंडल, ललित कुमार सिंह, राजीव रंजन, सुजीत सुमन, विपिन कुमार सिंह, अशोक कुमार यादव, मृत्युंजय कुमार और सुधांशु शेखर के नाम शामिल हैं। एनसीईआरटी की किताबों में अब इंडिया की जगह भारत का होगा प्रयोग। राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान संस्थान और प्रशिक्षण परिषद यानी एनसीईआरटी के द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत अपने पाठ्यक्रमों में संशोधन किया गया है, जिसके तहत अब किताबों में इंडिया नाम की जगह भारत का इस्तेमाल किया जाएगा। बता दें कि इस कार्य को करने के लिए उन्नीस सदस्यीय एनएसटीसी गठित की गई थी, जिसके द्वारा इस बदलाव को लेकर एनसीईआरटी को मंजूरी दे दी गई है। इस बारे में समिति के अध्यक्ष सीआई आईजैक के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इंडिया शब्द का आमतौर पर इस्तेमाल ईस्ट इंडिया कंपनी और सत्रह सौ सत्तावन के पलासी युद्ध के बाद होना शुरू हुआ था, जबकि भारत का जिक्र विष्णु पुराण जैसे प्राचीन लेखों में मिलता है जो सात हजार साल पुराने हैं। ऐसे में समिति ने आम सहमति से सिफारिश की है कि सभी कक्षाओं की किताबों में भारत के नाम का इस्तेमाल होना चाहिए। इसके साथ ही हमने यह भी सुझाव दिए हैं कि मध्यकालीन और आधुनिक के साथ साथ क्लासिकल हिस्ट्री को भी पढ़ाया जाए और साथ ही इंडियन नॉलेज सिस्टम को भी शामिल करने की सिफारिश की गई है।
सीएम नीतीश अब इतने ही शिक्षकों को देंगे नियुक्ति पत्र। बीपीएससी की ओर से ली गई शिक्षक बहाली परीक्षा में सफल हुए अभ्यर्थियों का फिलहाल काउंसलिंग चल रहा है। वहीं पहले यह खबर सुनने को मिल रही थी कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा 2 नवंबर को Bihar की राजधानी patna में स्थित गांधी मैदान में भव्य कार्यक्रम आयोजित करके एक लाख से अधिक सफल शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटा जाएगा, लेकिन अब इस कार्यक्रम में बदलाव हो गया है। बता दें कि अब सीएम नीतीश के द्वारा करीब पाँच हजार अभ्यर्थियों को ही नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे। इस बारे में शिक्षा विभाग के द्वारा पत्र निर्गत कर स्पष्ट कर दिया गया है। वहीं शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा सभी डीएम को जानकारी दे दिया गया है कि 2 नवंबर को Bihar की राजधानी patna में स्थित गांधी मैदान में आयोजित भव्य कार्यक्रम में सीएम नीतीश कुमार के द्वारा करीब 5000 अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे। वहीं 20,000 अभ्यर्थियों को मंत्रीगण द्वारा नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे और इसके अलावा बाकी अभ्यर्थियों को उनके जिले में डीएम के द्वारा नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे। शिक्षक नियुक्ति को लेकर पक्ष विपक्ष आमने सामने। इन दिनों Bihar शिक्षक भर्ती परीक्षा में गड़बड़ी और घोटाले के आरोप के कारण सियासी गलियारों में हलचल बढ़ गई है। इस मामले को लेकर पक्ष विपक्ष के बीच लगातार बयानबाजी चल रही है। एक तरफ जहां अभ्यर्थियों की ओर से इस रिजल्ट का विरोध किया जा रहा, तो वहीं दूसरी ओर विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा के द्वारा कहा गया कि वे इस मुद्दे को जल्द ही उजागर करेंगे। वहीं बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा कहा गया कि यह भर्ती प्रक्रिया इस बात को दर्शाती है कि किस तरह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपनी कमजोर होती याददाश्त और बढ़ती उम्र के कारण सारा नियंत्रण और क्षमता खो चुके हैं। वहीं इसके जवाब में जेडीयू की ओर से जेडीयू प्रवक्ता नीरज कुमार के द्वारा आरोप लगाया गया कि जीतन राम मांझी सफल शिक्षक अभ्यर्थियों की योग्यता पर सवाल उठा रहे हैं। उन्होंने कहा कि साक्ष्य के साथ कोई एक भी अभ्यर्थी ऐसा दिखाए जिनका चयन किसी तरह की पैरवी से हुआ है। जीतन राम मांझी इस तरह के बयान देकर राजनीतिक बेईमानी कर रहे हैं। तेजस्वी यादव ने जापान में कई प्रमुख हस्तियों से की मुलाकात। इन दिनों Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव जापान दौरे पर है, जहां वे Bihar में पर्यटन विकास को लेकर कई अहम बैठक कर रहे हैं और साथ ही उन्होंने जापान में कई प्रमुख हस्तियों से भी मुलाकात की। बता दें कि सबसे पहले तेजस्वी यादव ने जापान में भारत के राजदूत सीबी जॉर्ज से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने कहा कि Bihar के बौद्ध सर्किट को बढ़ावा देने के लिए जापान यात्रा पर जापान में भारत के राजदूत सीबी जॉर्ज के साथ सार्थक बातचीत हुई। उन्होंने बताया कि Bihar में बौद्ध और अन्य धार्मिक circuit, heritage circuit, eco circuit और बड़ी संख्या में ऐतिहासिक स्मारकों, खंडहरों, मंदिरों और वनों वाले Bihar में पर्यटन आकर्षणों की विस्तृत श्रृंखला को बढ़ावा देने के लिए वे टोक्यो में टूर और ट्रैवल ऑपरेटरों के साथ Bihar पर्यटन रोड शो में शामिल हुए। एमपी चुनाव में जेडीयू कैंडिडेट पर चिराग पासवान ने ली चुटकी। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू की ओर से पांच सीटों पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी गई है।
वहीं अब इस पर लोजपा रामविलास प्रमुख चिराग पासवान के द्वारा एक बार फिर से Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोला गया है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार पूरी तरह से कंफ्यूज्ड हैं। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार को संयोजक का पद नहीं मिलने पर जेडीयू ने मध्य प्रदेश में मैदान में अपने उम्मीदवार उतार दिए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जेडीयू की ओर से मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव के लिए जिन पांच सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे गए हैं, उनमें विधानसभा पिछोर से चंद्रपाल यादव, राजनगर से रामकुमार रैकवार, विजय राघवगढ़ से शिव नारायण सोनी, थांदला से तोल सिंह भुरिया और पेटलावद से रामेश्वर सिंगर का नाम शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मध्य प्रदेश में वोटिंग 17 नवंबर को होगी, जो कि 230 विधानसभा सीटों के लिए होगी। वहीं मतों की गिनती 3 दिसंबर को जारी की जाएगी। ग्लेन मैक्सवेल ने ठोका वर्ल्ड कप इतिहास का सबसे तेज शतक। बीते दिन दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में नीदरलैंड्स के खिलाफ खेलते हुए ग्लेन मैक्सवेल के द्वारा अपने बल्ले से वर्ल्ड कप इतिहास का सबसे तेज शतक लगाया गया है। बता दें, ग्लेन मैक्सवेल ने महज 40 गेंदों पर अपना शतक पूरा कर लिया और इसी के साथ ग्लेन मैक्सवेल ने एडम मार्करम का रिकॉर्ड चकनाचूर कर डाला है। कंगारू बल्लेबाज ग्लेन मैक्सवेल के द्वारा महज 27 गेंदों पर अपना अर्धशतक पूरा किया गया और फिर अगले 13 गेंदों पर उन्होंने 50 रन बनाते हुए अपना शतक पूरा कर लिया। इस दौरान ग्लेन मैक्सवेल के द्वारा 9 चौके और 8 गगनचुंबी छक्के लगाए गए। ग्लेन मैक्सवेल ने विश्व कप में सबसे तेज सेंचुरी लगाने के मामले में एडम मार्करम को पीछे छोड़ दिया है। वहीं इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर केविन ओ ब्रायन का नाम दर्ज है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। महात्मा गांधी के संरक्षण में अखिल भारतीय ग्रामीण उद्योग संघ की स्थापना 1934 में की। कलकत्ता में उन्नीस को हैजे की महामारी से अक्टूबर के तीसरे सप्ताह में 2155 लोगों की मौत हुई। राजा हरि सिंह जम्मू कश्मीर को भारत में विलय करने पर उन्नीस को सहमत हुए। संत मदर टेरेसा ने कलकत्ता में चैरिटी मिशन की स्थापना 1950 में की। चांद पर कदम रखने वाले पहले अंतरिक्ष यात्री नील आर्मस्ट्रांग और एडविन एल्ड्रिन उन्नीस सौ उनहत्तर में मुंबई आए। जापान ने भारत और पाकिस्तान के खिलाफ लगे प्रतिबंधों को हटाने की घोषणा 2001 में की। उच्चतम न्यायालय ने उन्नीस सौ निन्यानवे में आजीवन कारावास की अवधि 14 वर्ष तय की। वर्ष 2006 को भारत चीन मैत्री वर्ष के रूप में मनाने का फैसला 2005 में किया। भारत में मुगलों का अंतिम सम्राट बहादुर शाह जफर का जन्म 1775 में हुआ। उड़ीसा के प्रसिद्ध समाज सुधारक, साहित्यकार और सार्वजनिक कार्यकर्ता गोदावरीश मिश्र का जन्म अठारह सौ छियासी में हुआ। स्वाधीनता संग्राम में भाग लेने वाले गणेश शंकर विद्यार्थी का जन्म अठारह सौ नब्बे में हुआ। भारतीय जनता पार्टी के प्रसिद्ध नेता तथा उत्तर प्रदेश के भूतपूर्व मुख्यमंत्री तथा मध्य प्रदेश के राज्यपाल राम प्रकाश गुप्ता का जन्म उन्नीस सौ तेईस में हुआ। भारत में नवगीत विधा के कवियों में से एक ठाकुर प्रसाद सिंह का जन्म 1924 में हुआ। भारतीय साहित्यकार, उपन्यासकार एवं संपादिका प्रीति सिंह का जन्म 1971 में हुआ। बंगाल के ब्रिटिश गवर्नर और मंचूरिया लॉर्ड विल्टन द्वितीय का निधन उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ। प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक डीवी पलुस्कर का निधन 1955 में हुआ। प्रसिद्ध क्रांतिकारी तथा महात्मा हंसराज के पुत्र बलराज भल्ला का निधन 1956 में हुआ। भारत के प्रसिद्ध कन्नड़ कवि और साहित्यकार दत्तात्रेय रामचंद्र बेंद्रे का निधन उन्नीस सौ इक्यासी में हुआ। प्रमुख क्रांतिकारी तथा लेखक मन्मथन नाथ गुप्त का निधन 2000 में हुआ।
वायरल खबर में आज हम बात करेंगे HPCL LPG agency dealership distributorship करने के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे HPCL LPG agency dealership distributorship के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि कथित तौर पर एक अनुमोदन पत्र जारी किया गया है। HPCL LPG agency dealership distributorship प्रदान करने का दावा कर रही है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि अनुमोदन पत्र नकली है। प्रमाणिक जानकारी के लिए आधिकारिक website H T T P colon slash slash L P G V I T A R A K C H A Y A N dot in पर जाएं। इंस्टाग्राम में क्रिएटर्स और बिजनेस करने वालों के लिए आ रहा ये एक नया फीचर। इंस्टाग्राम मेटा वेरीफाइड नाम के एक फीचर की टेस्टिंग कर रहा है, जो यूजर्स को केवल वेरीफाइड लोगों की पोस्ट फीड में देखने का ऑप्शन देगा। यानी आपको केवल उन लोगों की पोस्ट दिखेंगी जिन्होंने इंस्टाग्राम पर ब्लू टिक लिया होगा या जिन्हें पहले से मिला हुआ है। इस फीचर से क्रिएटर्स और बिजनेस करने वाले लोगों को फायदा होगा, क्योंकि इसकी मदद से उनकी रीच बढ़ेगी और यूजर्स उनकी पोस्ट को आसानी से मेटा वेरीफाइड के अंदर देख पाएंगे। इंस्टाग्राम हेड एडम मोसरी ने अपने ब्रॉडकास्ट चैनल में कहा कि हम इस फीचर की टेस्टिंग यूजर्स का नया कंट्रोल और क्रिएटर्स और बिजनेस करने वाले लोगों को डिस्कवर करने में मदद के लिए कर रहे हैं। नया फीचर आपको ऐप के मेन पेज के टॉप लेफ्ट में मिलेगा, जहां से अभी तक आप फीड को फॉलोइंग और फेवरेट्स के बीच फिल्टर कर पाते थे। इसी के अंदर आपको मेटा वेरीफाइड नाम का फीचर जल्द मिलेगा। कंपनी का ये फीचर यूजर्स को सब्सक्रिप्शन खरीदने के लिए भी प्रेरित करेगा। किसानों को दीपावली से पहले 22,300 करोड़ का तोहफा। कैबिनेट बैठक के बाद केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर के द्वारा किसानों के लिए 22,300 करोड़ रुपए तोहफे का ऐलान कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अंतर्राष्ट्रीय कीमतों में उछाल के बीच रबी सत्र के लिए पीएनके खाद पर 22,303 करोड़ रुपए की सब्सिडी मंजूरी दी है। साथ ही उन्होंने कहा कि यूरिया की कीमतों में इजाफा नहीं होगा। इससे पहले सरकार ने रबी फसलों की एमएसपी में भी इजाफा कर दिया था। उन्होंने कहा कि खाद की कीमतों पर सब्सिडी जारी रहेगी। एनबीएस के तहत किसानों को खाद सस्ती कीमतों में मिलते रहेंगे। उन्होंने बताया कि यूरिया की कीमत में भी इजाफा नहीं किया जाएगा। उत्तराखंड की जमरानी बांध बहुउद्देशीय परियोजना को पीएम कृषि सिंचाई योजना त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम के तहत शामिल किया जाएगा। रबी सत्र के लिए न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी प्रदान की जाएगी। साल 2021 से ही सब्सिडी की दर को इस तरह से मैनेज किया गया है जिससे किसानों पर अतिरिक्त भार न पड़े। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में बिहार राज्य सरकार के प्रथम मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह की 136वीं वर्षगांठ के अवसर पर खान सर को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन ए बिहार केसरी पुरस्कार, ऑप्शन बी राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार, ऑप्शन सी यदान पुरस्कार, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बिहार केसरी पुरस्कार। अगला सवाल, हाल ही में किस देश ने अपतटीय जहाज से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेलगन को सफलतापूर्वक लॉन्च करने वाला पहला देश बना है? Option A Japan, option B चीन, option C Bharat, option D America. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए जापान। अगला सवाल, Bihar में खिलजी वंश के सिक्के कहां से मिलते हैं? Option A Loriya Champaran, option B Sasaram Rohtas, option C Bettiah Champaran, option D Shahpur Bhojpur. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी शाहपुर भोजपुर। अगला सवाल, दरभंगा का नाम तुगलकपुर किसने रख दिया? Option A Mohammad bin Tughlaq, option B Firoz Shah Tughlaq, option C Ibrahim Lodi, option D Sikandar Lodi. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मोहम्मद बिन तुगलक। अगला सवाल, बिरसा मुंडा के नेतृत्व में कौन सा विद्रोह हुआ था? ऑप्शन ए कोल विद्रोह, ऑप्शन बी भूमिज विद्रोह, ऑप्शन सी संथाल विद्रोह, ऑप्शन डी मुंडा विद्रोह। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी मुंडा विद्रोह। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है विवेक मिश्रा, सीमा कुमारी, उमेश ऋषिदेव, मोहम्मद फहीम, रविशंकर, खुशी शर्मा, अभिषेक पोद्दार, विपिन कुमार, राजकिशोर महतो, अविनाश कुमार, बाबूलाल मरांडी, सुरेंद्र कुमार, रन्नू गोलू कुमार, उदय कुमार पासवान, प्रयाग सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, एनसीईआरटी किताब से इंडिया शब्द के स्थान पर भारत शब्द का इस्तेमाल करने पर आपकी क्या राय है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।